है लो तो गाइस है हम साब दिश्रुबं को बार फ्रॉम सिगाई टीकेशन और आज के इस पर्टिक्लर वीडियो में मैं आपके लिए लेकिया हूँ काम्च के और तीस क्वेशन का सेलिशन अगर आप लोग ने फर्स पार्ट जो इस क्वेशन का वो नहीं दे रखा तो पर आई बटन के आ रहा होगा वहांसे भी आप जाके देख सकते हैं तीस पार्ट का सलूशन और अनदर थर्टिक्वेशन का सलूशन इस वीडियो के अंदर है और काईस और वी आप अपार्ट टू तो फटाफट से श्रूवात करते हैं कौशन नंबर थर्टि वन की कौशन नंबर थर्टि वन इस वेरी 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 बेसिक प्वेशन कहता है कि 800 रुपे कोट्स का सेल प्राइस है हमने उन्हें अप्रूबल पे बेजा था कोई अप् उसकी इन्वेंटरी कितनी इंकलीज हो जाएगी कितने रुपे सच की इन्वेंटरी इंकलीज होगी चीक है बेसिकली इसने यह कुछ है तो इसमें यह cash है चोटा था वो यह कि profit जो है वो 25% on cost है तो it means it is 20% on sales it means it is 20% on sales and if it is 20% on sales then first we have to do 800 का 20% which is nothing but actually 1600 160 sorry 160 so now we have to bring it to the cost the sales price of the goods तो 800 minus 160 is equals to 240 rupees 640 rupees ठीक है तो basically इसकी जो cost है वो 640 रुपे से बढ़ जाएगी guys 32 की और बढ़ते है 32 कहता है while finalizing the current year profit of the company उस company को लगा कि 45,000 का closing stock जो stock है वो over value है यानि valued more है पिछले साल का closing stock over value हो गया एक छोटा सा relation समझा है तो एक छोटा सा relation आपको समझा रहों guys यहाँ पर वो बहुत ही important relation है किस-किस के बीच में होता है यह होता है guys inventory और profit के बीच में relation so here we have closing stock मैं यह भी stock लेकरा हूँ छोटी के वैसे आप inventory भी से assume कर सकते हो और यहाँ हमने है profit ठेके guys let me change the color first अगर closing stock हमने over value कर दिया अगर हमने closing stock को over value कर दिया तो जो इसका profit है company का profit है वो भी over value हो जाएगा अगर हमने closing stock को less value कर दिया या under value कर दिया तो profit भी under value हो जाएगा लेकिन अगर हम बात करें अगर मैं आपसे बात करूँ opening stock की क्योंकि κusion जो बनेंगे वो सिर्फ इसी को लेके बनेंगे Opening stock की और profit के बीच में अगर आपने Closing stock, opening stock को Overvalue कर दिया इससे आपका Profit decrease हो जाएगा अगर आपने Opening stock को Undervalue कर दिया तो इससे आपको Profit बढ़ जाएगा So conclusion क्या लिकल के आता है इससे कि closing stock और profit के बीच का जो relation है मरलाब यहां में relation बता रहा हूँ वो direct है मरलाब उन दोने के बीच एक सीधा संबन्ध है direct relation है एक को बढ़ाओ के दूसरा बढ़ेगा दूसरे को गटाओ के पहले बढ़ा हटेगा लेकिन अगर इन दोनों के बीच की बात करें इन दो मारलागोजों के बीच की बात relation की बात करें अगर हम उनके बीच का relation है वो indirect है इनके बीच का relation guys indirect है इसके अंदर क्या होगा कि अगर आप एक को बढ़ाओंगे तो दूसरा घटेगा और दूसरे को बढ़ा होगे तो एक बढ़ेगा चिक है तो यहाँ पर देखो क्या क्या जा रहा है आपसे बहुत सिंपल से आपसे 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 बात कहीं जा रही है पिछले साल की closing stock closing stock over value हो गई थी तो इससे पिछले साल का profit पिछले साल की guys over value हो गया होगा direct relation दोनों में होता है so previous year profit was overstated अभी मैं यहाँ पर लॉक कर सकता हूँ statement से A और B option को दोनों में आप देख सकते हैं previous year profit जो आपसे दे रख था है so आगे बड़े अगर पिछले साल का profit overstated हो जाएगा अगर पिछले साल का profit previous year profit और current year profit में indirect relation होता है inverse relation तो उसमें understated हो जाएगा so current year profit जो है वो understated तो मेरा option यहाँ पर select होता है D ठीकी guys मेरा option यहाँ select होता है D question number 33 की अगर आप बात करें question number 33 कहता है आपसे कि machine आपने खरीदी एक लाग लोग देगी उस पर हमने 2% brokerage पे कर दी repairs पे 15,000 रुपे कर्च करें 30,000 ट्रांसपोर्ट पे और 7,000 ट्राइल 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 इंस्टॉलेशन एग्वेंस इस पिंता लिए सो 11 मेने बाद एक operating 11 मेने के operation करने के बाद मतलब उसे machine को चलाने के बाद 800 रुपेर आता है तो cost of machine कितना करके बता हूं या बताने की जो इतनी है सिर्फ एक छोटा सा logic बता रहा हूं वो यह कोई भी asset हो जब भी उसकी cost cost निकालने की बात आती है तो यह statement याद रखना on the day या date of purchase all the expenses will be included in cost मतलब जिस दिन आपने purchase करा उस दिन सारी खर्चे जोड़ दी जाएंगे अब इन सब को total कर लो अब इन सब को total कर लो एक लाग, दो परसेंट, फंद्रह अजसो, टीस यह, सॉरी, टीस नहीं, ट्रांस्पोर्ट खर्च कर रहें तो सब का मिला के आपको जो total हाजाएगा वो हाजाएगा यह ठीके गाइस, let's get ahead एक company ने एक suit file करा, legal suit file कर रहा है, competitive company के किलाफ और claim करा पांच लाग रुपे की infringement benefit, मतलब उसने कहा कि आपने हमारे patent right को चुराया है इस वए से लेकि उनने claim file कर दिया, यह क्या है, यह तरीके के contingent asset है, contingent asset कौन से asset होते हैं, जो हो सकता है ना बने, अभी contingent क्यों है, income क्यों नहीं है, क्योंकि पक्का नहीं है, हम claim जीतेंगे, और हो सकता हम claim हार जाएं, इसलिए हम माल लेंगे contingent asset next 35, when outflow of economic sources to settle down an obligation is not a probable or the amount expected to be repaid to settle the liability cannot be measured sufficiently liably as contingent liability CD, CD defined, मैंने का आप से जब वो करवाया था, revision करवाया था, accounting process रगए रखी, तो मैं आपको कहा था, कि यह इसकी definition ही पूछे लिए, और definition ही paper है, पूछे लिए fluctuating capital is credited by all of the above, fluctuating capital क्या होती है, देखो, partnership के अंदर, partnership में, दो तना के account बनते है, capital accounts, दो तना के बनते है एक बनता है fixed, और एक बनता है fluctuating, ठीक है, fixed कब बनता है, fixed कब बनता है, जब सारे पाट्टर्ट यह कहें, कि हम अपनी capital को all the time, rigid रखेंगे, या मैं लेख सकता हूँ, intact रखेंगे, या मैं लेख सकता हूँ, unchanged रखेंगे, unchanged ठीक है, अपनी capital को आईसे रखेंगे, लेकिन इसमें क्या capital fluctuate होती रखी है, अगर fixed capital account बन रहे हैं, तो हम एक अलग से profitable loss application account बना करके यह सब काम करते हैं, या partners capital current account बना के काम करते हैं, लेकिन fluctuating capital में सारी चीज़े partners capital account में ही चली जाती हैं, 37 के अगर हम बात करें, interest on capital account will pay to the partnership, provided agreement, agreement में लिखा हम interest on capital pay करेंगे, लेकिन सिर्फ किस में से करेंगे? सिर्फ current tier profit में से करेंगे? यस, सिर्फ current tier profit में से, deserve में से नहीं करेंगे, acclimate profit में से नहीं करेंगे, goodwill में से नहीं करेंगे, अगला question PNQR, थोड़ी सी typing mistake है, PNQR, partners in a firm, profit sharing losses, 3 ratio 2, तो हम की capital है, डिल लाग और एलाग, रिलाग, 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 तो हम की capital है, they admitted R, it's not OR वाला R, it's R, R as a partner with a capital of 19,000, और उन्होंने एक बात और लिख दी, कि उन्होंने, जो other partner की capital है, उसको new partner की capital की सिगे साथ, adjust करना है, फिर उन्होंने पूछ पूछ लिया, कि बताओ, कितना cash P partnership firm में लेकर आएगा, कितना cash P partnership firm में लेकर आएगा, यह लग, ठीक है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, new partner की capital से total capital of the firm calculate कर लेनी है, वो कितनी हो जाएगी total capital of the firm, 90,000 को 4 से multiply कर दें, आता है नहीं तो करना, exam को solution देख रहे हो, उत्ता है तो आपको आता ही होगा, 3,60,000, total capital of the firm, अब हम calculate करेंगे NPR, new profit sharing ratio, वो अगर 1,4 share में आ रहा है, तो total 1,4 minus A is equals to 3 by 4, यही तो करते थे हम लोग, ठीक है, और यह रहा P, यह रहा Q और यह रहा R, P का share कितना है, 3 by 5 multiplied by 3 by 4, इसका share 2 by 5 multiplied by 3 by 4, और इसका share कितना हो जाएगा, 1 by 4, क्योंकि इसको यही तो मिला है, इस सहाली, इनको जड़ा simplify कर लो, 9 by 20, इधर 6 by 20, और इधर 1 by 4 को अगर 20 के terms में लाना है, तो हमें 5 से multiply करना पड़ेगा, यानि 5 by 20, तो हमारी NPR कितनी बन जाएगी, guys, हमारी NPR बन जाएगी, 9 ratio 6, ratio 5, ठीक है, अब आपको करना क्या है, basically, जो 3,60,000 है, उसमें से P का हिस्सा calculate कर लो, 3,60,000, divided by 20, multiplied by 9, ठीक है, उसका हम हिस्सा के लोग लेट कर लेते हैं, 0 से 0 कट गया, इधर अगया 18,000 का अंसर आगया, 1,62,000, मतलब उसकी जो capital है, वो 1,62,000 होनी चीए, पी की, लेकिन पी क्यापिटल कितनी है, 1,500,000 रुपे, तो हम उससे क्या कहेंगे, भाइक, 12,000 रुपे घर जाओ और लेकर आओ, सिंबल, 39, आउट्गूइंग पार्टनर को कमपेंसेशन देया जाता है, future profit के साथ मिलाने के लिए, किस ratio में देते हैं, किस ratio में देते हैं, उसे हम गेनिंग ratio में देते हैं, उसे हम गेनिंग ratio में देते हैं, ठीक है, टॉम इंगेरी और पार्टनर से लिए, तो बताओ कि अमाउंट शिवा कितनी लाएगा, सबसे पहले इस question के अंदर आपने क्या के लिएट करनी है, new profit sharing ratio, NPSR, मैंने गलाटिक दिया, NPSR के लिएट करेंगे, 1-5 है अगर, तो 1-1 by 5, which is equal to 4 by 5, okay, Tom, Jerry, Shiva, यह 3 लोग है, Tom का share, 3 by 5, multiplied by 4 by 5, 2 by 5 multiplied by 4 by 5, और इस 5 का तो simple simple 1 by 5, इसको simplify करेंगे तो 12 by 25, इसको simplify करेंगे तो 8 by 25, और इसको करने तो 5 by 25, ठीक है, मलब new profit sharing ratio कितनी आ जाएगी, well ratio 8, ratio 5, इतनी आ गई, new profit sharing make sure, ध्यान से देख लो, चीक है, हमें करना क्या है, इसके इंदर से, अब ध्यान से देखना, total capital of the firm कितनी है, यह 1,70,000 नहीं है, यह मुझे टाइपिंग एरर है, यह सिर्फ 70,000 है, ठीक है, total capital of the firm कितनी है, total capital, total capital है guys, 1,20,000, अभी तक की बता रहा है, और यह 1,20,000 कितने share के लिए है, total, 20 shares के लिए है, 20 shares, 12 और 8, 20 shares के लिए, तो divide by 20 multiplied by 5, multiplied by 5 क्या, शिवा का share निकालेंगे, अरे ध्यान से उसक्तो, new PSR कितनी है, 12,85, ठीक है, total capital of the firm existing कितनी है, 1,20,000, तो जो दो पार्टनर है, जो existing दो पार्टनर है, वो दोनों पार्टनर, 20 share लेके बैठे हुए है, देखो, वो दो पार्टनर 20 share लेके बैठे हुए, ये दो पार्टनर है, ये टॉम और ये जैरी, ठीक है, ये दो पार्टनर 20 share लेके बैठे हुए, कैसे 20 share, 12 और 8, और दोनों की capital कितनी है, 1,20,000, अब मुझे इसका निकालना है, शिवा का है, शिवा का है, शिवा ये रहा, मुझे शिवा का share निकालना है, शिवा के share निकालने के लिए, मैं simple simple trick क्या जो कर रहा हूँ, एक लाग बीजी दानी जो टोटल कैपिल लोस को firm के total share से डिवाइड कर दिया, और multiply कर दिया, new partner के share से, किसे multiply कर दिया, new partner के share से, तो उससे पर पास क्या आ गया, ये कट जाएगा, answer आ जाएगा, 30,000 गाईगा, 30,000, x, y, z, our partners in a firm sharing profit and losses, 504 ratio 3, 39, 16 को z की मृत्यू हो गई, 2016, 17 का profit 40,000 है, z का share कितना, इसमें simple आप लोग को पता करना क्या होता, up to the date हमको profit देना होता है, हम सिर्फ वो ही दे देंगे, up to the date, up to the date हम इसको profit देके, दे दखल करेंगे, ऐसे, वो कैसे करेंगे, 40,000, multiplied by उसका share, उसका share कितना था, 5 और 9, 12, z का है, 3 by 12, 3 by 12, multiplied by, ठीक है, 3 by 12, multiplied by, ठीक है, 3 by 12, multiplied by, 30, 9 को, उसकी देतोरिय हो, तो हम अस्यूम करें, कि 31 March का year रहा होगा, तो half year पी देतो हो रही, तो 6 by 12, ठीक है, तो इसका answer आजाएगा आपका, कितना आजाएगा गाईज, 5000 रुपीज, that's it, question आपका finish, यह रा answer, 5000 रुपीज, 42 की अगर हम बात करें, X, Y, R, partnership of home sharing, profit and loss in the ratio 3, ratio 2, Z was admitted as a new partner for one-fifth share of the future profit, that take his entire share from X only, गाईज, यह जो question number 42 है न, इसका answer वैसे तो आ रहा है, 2, 2, 1, लेकिन मुझे इसका answer 2, 2, 1 नहीं आ रहा है, मैं आपको solve करके दिखा रहा हूंगा, आपको गलत लेगा, तो comment box में बताना जरूर, कि यह मेरा गलत क्यों है, तो 1-5th share पे वो आ रहा है, तो हम हर बार कितना करने वाली चीज़ कर लेंगे, 1-1 by 5, which is equal to 4 by 5, अब वो एक चीज और कह रहा है कि वो अपने सारा share जो है, वो X से ले रहा है, ठीक है, तो जाएट सी बात है, इस 4 by 5 को हम सिर्फ X से multiply करेंगे, X, Y, X से multiply करेंगे, यानि 3 by 5 multiplied by 4 by 5, और Y का share intact रहेगा, यानि 2 by 5, ये इतना हो जाएगा, 12 by 25, और ये कितना हो जाएगा, अगर हम 25 को टर्म्स में लाए भी तो, 10 by 25, ठीक है, और जो उसका बच्रा था 1 by 5, वो हो जाएगा 5 by 25, अब इसको simplify भी कर लें, तो ये 2 to 1 भी बनता, ठीक है, तो मेरे साबसेस का अंसर D9 of the above है, लेकिन question paper solution जो printed way way है, और इंटरनेट पे वो 2 to 1 दिखा रहे हैं, पता नहीं क्यों, 43 के अगर बात करें तो again simple question है, कि death के time, JLP का जो पैसर receive होता है, वो किस ratio में बढ़ता है, तो वो बढ़ता है, all partner को उनकी old profit sharing ratio में, ये question 44, goodwill निकाल लिए capitalization method के अंगर, normal rate of return दे रहे है, average profit वेगरा सब दे रखा है, इसके अंगर सबसे पहले आप क्या करते हैं, अगर मैं ICA module को बिल्कुल follow कर वा हूँ आप से तो, आप सबसे पहले निकाल लोगे इसमे, नॉर्मल value of business, उसको छोड़ो जो हो गया, normal value of business, वो कैसे calculate होती है, normal value of business निकाल लेगा formula होता है, average profit यानि कि 1,5,000 divided by normal rate of return, यानि 15% से उसे divide कर दो, answer आजाएगा 7 lakh rupees, ठीक है, फिर capital employed में से normal value of business को less कर दो, जो बच जाएगा balance वो goodwill है, यानि कि 6 lakh minus, उल्टा लिख दिया होने, normal value of business में से capital employed को less कर दो, answer आजाएगा आपके बास 1 lakh, तो इस question में goodwill हो गई, 1 lakh, question number 45, partner जेए firm calendar year basis पे अपने accounts maintain करता है, team partner थे, उसमें से किसी एक की death हो गई, कर 30 March को, 30 March को उसकी death हो गई, profit of the firm, यह firm है, profit of the firm 2009 में 75,000 तो हमें बताना है, कि उसको profit कितना मिलेगा, और share जो है वो equally है, अगर आप solve करोगे, तो कितना आएगा, I think, इसका, मैंने calculate नहीं करा हो, आप चाहिए दो solve कर लेगा, जो आएगा, वो ही main answer है, ठीक है, अच्छा, highlighted है, 6250 answer आजाएगा, ठीक है, दूसरा कहता है, जब share forfeit होते हैं, तो share capital limit होता है, कि iht amount से, कि iht amount से, और share for fifteen andλοड होता है, कि इस amount से credit, यह दो इन्में चीज़ पूछी है, so, share capital for picture के time, called up amount से credit होता है, called up amount वो होती है, जो हमने share holder से मांग वाली है, और credit होता है, वो share for feature की amount से, जितना amount उन्हें हमने forfeit करा है, मतलब कि जो पैसा shareholder company को दे चुका है, चुका है, company को दे चुका है, वन्हें shares are issued to promoters, तो उनकी service के बदले हम उन्हें कुछ share देते हैं, तो वो share हम किस खाते से debit करते हैं, goodwill, मैसेज रिवीरा ने 300 share forfeit करे, 10 रुबे का एक for the non women of 4 रुपे पर share by the holder, ये share 5 रुपे पर share पर issue कर दिये, तो CRR में कितने पैसे transfer होंगे, सबसे पहले, हम देखते हैं कि हमारे share for feature account में कितने पैसे आएंगे, share for feature account में कितने पैसे आएंगे, share for feature account में आएंगे, 4 रुपे पर share के सबसे, okay, for the non payment of 4 रुपे, यानि कि 6 रुपे उनने pay करे होंगे, तो 18,100 रुपे आ जाएंगे, ठीक है, अब कर लो ratio की entry, simple simple, which is bank account debit, भाई हम मैं तो कहता हूँ कि मुझे कुछ नहीं आता, मैं तो सारा concept चली करता हूँ, ठीक है, bank account debit कितना, 5 रुपे किसाब से bank account debit कर दो, 300 का, 18,15 रुपे, to share capital account, अब वो nominal value से debit होगा, credit होगा, कितना, 300 into 10, तीन हजार, तो discount यहां पर आ जाएगा, discount account debit, 1500 रुपे, अठारा सो कमाई, 1500 का discount दे रहे हो, तो 300 रुपे का profit नहीं हो गया, ठीक है, 14,000 कि अगर हम बात करें, company ने 3000 share forfeit करें है, 10 रुपे का एक share था, 3 रुपे per share, जो था, वो non payment था, ठीक है, on which company ने, which is company called up, not called up, यह 9 नहीं है गाई, 3 रुपे per share मतलब company ने मंगाये नहीं, वो ही कहना चाहरा, तो 7 रुपे per share ही हमने मंगाया था, समझ आ गया, typing error नहीं है, अब यहां से लगा, यह में में है, ठीक है, यह पूरा question दुबारा लगा ले, ओके, a company has forfeited 3000 equity share, 10 रुपे का एक, 3 रुपे per share, for the non payment of 3 रुपे per share, लेकिन company ने not called up करें थे, तो वो पूछ रहा है कि, on forfeiture पे share capital account कितने से debit होगा, तो आपको पता होना चे, guys, forfeiture के time share capital account, called up amount से debit होता है, अब called up amount इसमें कितनी है, 9 रुपीज इंटू, पी नहजार, कितना, 27,000, अगर डिवेंचर को मैं ऐसा collateral security जमा करा दें, तो एंटरी क्या होगी, डिवेंचर suspense account, debit to debenture account, क्यों, simple entry को बहुत बार कर चुके हो, बताने वाली बात नहीं, discount on issue of shares is a capital loss, वो एक capital loss है, और जब तक डिवेंचर की life होती है, तब तक हम उसे equally write-off करते हैं, डिवेंचर की total life में हम उसे equally write-off करते हैं, 10 रुप का मतलब होता है, total life period, 52, falling can be utilized for redemption of preference shares, proceeds from fresh equity shares, देखो, आप लोगों ने एक चीज पढ़िए थी, प्रेफरेंस shares हैं, उनको share के पैसे से ही कर सकते हैं, हम डिवेंचर और FD नहीं उठा सकते, ठीक है, कमपनी इशूट 6,000, कमपनी ने 6,000 वो इशू करें, डिवेंचर इशू करें, 10% वाले, 100 और पर गाए, हर एक को 10% के discount पर कर देगे, 5 सल बाद पैसा वापिस कर देगे, 5% प्रेमिय लेगे, टोटल लॉस बताओ, डिवेंचर इशू करने पर कित आ रहा, तो गाईज, एक कमपनी के लिए, डिवेंचर इशू करने पर लॉस क्या है, एक company के लिए loss क्या है, loss उसके लिए दो item होगे एक जो ने discount issue करा है issue के time पे और एक जो उसने premium पे करा है, वो उसके loss होगा आपका होगे क्या interest loss नहीं होगा, नए interest नहीं exactly loss नहीं होगा क्योंकि वो तो एक reward है आपका पैसा इस्तमाल करने का ठीक है, हम आपका पैसा अरदा खरे हैं, इसलिए हम आपको interest पे कर रहे हैं premium और discount purely loss है, pure loss किस तरह याज है क्योंकि वो तो आपका पैसा आपका पैसा उठाने के लिए हमने पैसे दे रहे है ठीक है, वो net loss है discount company कितना दे रही है, 60,000 का देखो guys discount दे रही है company कैसे दे रहे system का discount, 10% के सबसे और redemption के time को 5% premium दे रही है, यानि कि 30,000 रुपे premium दे रही है अब दोनों को जोड लें, तो net loss हमारा आ जाएगा 90,000 रुपीज that's all, 54 की बात कर लेते हैं Mrs. X Limited ने asset ले ले ले, 4,60,000 के liability ले ले ले, 30,000 रुपे की of Mrs. MRS के, पर्चेस कंसिलेशन के हो, क्याते है 4,40,000, company issue करते है, 10% debenture of 100 rupees, इस 10% premium है यहाँ यहाँ पर, word यहाँ missing है 10% premium to purchase consideration तो बताओ, वो debenture कितने issue करेगी सबसे पहले हम निकाल लेंगे, हाँ पर net assets की value आसे वो irrelevant test के लिए, लेकिन मैं फिर भी निकालने सिखा रहाँ जो कि होती है, asset minus liability asset minus liability चार लाग साथ हजार, माइनस तीस हजार यानिकि कितना आगया answer, चार लाग तीस हजार चार लाग तीस हजार, अब सुनो purchase consideration कितना है, चार लाग चालिस हजार purchase consideration, चार लाग चालिस हजार इसको divide कर दो, एक debenture की cost से कितना, ग्यारा रुपे cost आ रहे एक debenture की दियान से दिखा जाए तो ग्यारा रुपे आ रहे है sorry, 110, ग्यारा रुपे कर रहे है 110 आ रहे है, क्यों? 10% premium है न 0-0 कड़ी है, कितना आगे? 4000 debenture हमें issue करने पड़ेंगे या वो company करेगी, उच्छी भी कह सकते है preference share, बच्चपन कोशन preference share 4 लाग रेडीम, एक प्रीमें 2% ठीक है, equity share 2 लाग रुपे के एक प्रीमें हमने निकाल दिए, by issue so amount transfer to CRN कितना? आपको पता होना चीह है कि जितना आप equity से निकालो के उत्ता ही आपको CRN में डालना पड़ेगा तो 2,00,000 रुपे डालो 56, decrease in the balance sheet of trade receivables result in balance sheet में जो trade receivables है, उनका कम होना क्या है? सब कुछ increase दे रखा है, लेकिन वो increase in cash है, trade receivables आप सिर्फ cash से पे कर सकते हो, asset से पे कर सकते हो, लेकिन option में देने रखा था decrease in asset लेकिन वो जातर कब होता है, वो मैं आपको कभी full video में बताऊंगा 57, if an individual asset is increased, there will be a corresponding decrease of another asset या increase of liability, या तो साथ में आपको कोई asset कम होगा या आपकी liability बढ़ेगी, कैसे? अगर आप कई asset purchase करके ला रहा है, या तो आप cash लाओगे, या आप वो loan लेके लाओगे So decrease in cash, increase in loan simple, क्या यह हो सकता है? इसका आदा part हो सकता था, इतना नहीं हो सकता है तो अंसर अपना है B 58 चींज इन अकाउंटिंग पोलिशी आप कर रहे हैं ये कोशन इतनी बार पूछ चुके हैं मुझे बताने की जोड़त भी नहीं है कि उसके तीन ही ओप्छन है और तीन ही दे रखे हैं ICNA अगर ये टीन स्टेट्मेंट है तो आपको चेंज इन अकाउंटिंग पोलिशी करना पड़ेगा इसांपल भी तो उसका लीफो यूज कर रहे थे आपकी इंडस्ट्री पे AS2 लग गया AS2 वो ले तो इनवेंटरि वैलुएशन वो क्या कहता है कि फीफो यूज करो तो अब आपको फीफो यूज करना पड़ेगा ठीक है 59 ये लास्ट कोशन है 68 कोशन मुझे मिला नी अब इसका अंसर मैं क्या बता हूँ इसका अंसर कंजर्वेटिज मैं और ये पता क्यों नहीं बतारा है आपको क्या है एक बिजनस्मैन ने 25 लाग के गुड्स करे थे 80% बेख दिये तो 25 लाग के 80 पसंट हो के 20 लाग तो रिमेनिंग वैल्ली हो गई 5 लाग उर्पे लेकिन उसके तो रिमेनिंग गुड्स से उसकी वैल्ली थी अब भी market value 4 लाग थी लेकिन उसने फिर भी अपने closing stock को closing inventory को cost pay value कर दिया तो उसने conservatism concept को violate किया कैसे conservatism concept को violate किया सुन लो conservatism concept कहता है कि अगर आपको कोई near future में loss होने वाला है तो उसको आप admit करो उसकी entry करो लेकिन near future में आगा कि profit होने वाला तो उसके entry नहीं करनी या loss होने वाला एक लाग का loss होगा क्योंकि goods की value market value 4 लाग रह गई है उसने लिया ही नहीं ठीक है guys आज की इस वीडियो में लिटता है एक दूसरी वीडियो में don't forget to subscribe our YouTube channel for more updates and press the bell icon button to get all updates on 9 इस वीडियो के like कर देना अगर आपके पसंद आई है और market day लो हो है उसकी वीडियो में कल तक upload कर दूँगा उसके जो questions है उसके लिखर के एक साथ 40 के साथ 40 questions को upload कर देंगे तो उसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है और फिर देखने एकनामिस वागर की वीडियो में मैं लेके आऊंगा तो गाइस मिलते हैं उन वीडियो में थैंके गाइस